Hello guys, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। गाइस, आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ ये सिंपल सा हेयर कट शेयर करने वाली हूँ, जिसे कहते हैं laser haircut. अगर आपके पास कोई ऐसा क्लाइंट आ रहा है जो बोल रहा है कि मैम मेरी लेंथ कम ना हो और अच्छा सा हेयर कट हो जाए, तो आज की वीडियो स्पेशली आपके लिए है। और पार्लर में मोस्टली ऐसे क्लाइंट आते हैं जो बोलते हैं कि हेयर कट भी हो जाए और लेंथ भी कम ना हो, तो ऐसे में आप इस तरीके से ईजिली हेयर कट कर सकते हैं। काफ़ी इजी टेक्निक मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी आज की वीडियो। ये है इनकी हेयर लेंथ और जो नीचे के हेयर हैं काफ़ी रफ़ हो चुके हैं और इनको रिमूव करना काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि कई बार क्या होता है जब नीचे के हेयर दो मुँहे हो जाते हैं तो हेयर ग्रोथ रुक जाती है, हेयर आगे नहीं बढ़ पाते। तो ऐसे में अगर आपके भी हेयर काफ़ी लॉन्ग हो चुके हैं या फिर लॉन्ग हो गए हैं और नीचे वाले हेयर डैमेज हैं तो आपको उन्हें कट करवा देना चाहिए। अगर आप कोई हेयर कटिंग नहीं करवाना चाहते लेज़र या स्टेप, तो आप सिंपल हेयर कट करके भी ईजिली हेयर में ट्रिमिंग कर सकते हैं। सबसे पहले मैंने हेयर को टू पार्ट में डिवाइड कर लिया है, जैसा कि आपको वीडियो में दिखाया गया है। गाइज, अगर आपका क्लाइंट हेयर वॉश करके आया है तो ठीक है, अगर आपके क्लाइंट के हेयर में ऑयलिंग हो रखी है तो आप पहले शैम्पू वॉश करेंगे, कंडीशनर यूज़ करें, देन सीरम लगाकर ही आपने हेयर कट स्टार्ट करना है। उससे ईजिली हेयर कट हो जाता है। ऑयलिंग वाले हेयर में आप हेयर कट ना करें और जितना साफ़ सुथरे हेयर होंगे उतने अच्छे तरीके से आप हेयर कट कर सकते हो। हेयर को आपने बहुत अच्छे तरीके से टेंगल फ्री कर लेना है और वेट किए बिना आप हेयर नहीं कट कर सकते। आप हेयर को अच्छे से वेट कर लें ताकि होल्डिंग बहुत अच्छे तरीके। कटिंग करने के लिए सबसे पहले मैंने एक वी सेक्शन बनाया है और उस वी सेक्शन में दोनों साइड से हेयर लिए गए हैं, इधर से भी और उधर से भी, यानी लेफ़्ट साइड से भी और राइट साइड से भी। और क्लाइंट को मैंने चिन तक का हेयर कट दिया है, जैसा कि आपको वीडियो में दिखाया गया है। इन्होंने बोला था कि मेरी इतनी हेयर कट कर दो कि जितना कि मेरा जो हेयर है कान के पीछे चला जाए। अगर आपका क्लाइंट बोल रहा है ना कि इतना हेयर कट कर दो तो आप उस हिसाब से कट कर सकते हैं। अगर किसी ने लूज़ छोड़ने हैं तो थोड़े छोटे भी हेयर्स कर सकते हैं, पर ये जो है इन्होंने स्कूल में जाना होता है इसलिए मैंने इनके ज़्यादा हेयर नहीं कट किए। अब दोनों साइड से हमें एक गाइडलाइन मिल चुकी है और उस गाइडलाइन के अकॉर्डिंग मैं हेयर कट कर रही हूँ। थोड़े थोड़े सेक्शन लेके ही मैं हेयर कट कर रही हूँ क्योंकि मैं अपनी स्टूडेंट को सिखा रही थी। अगर कोई प्रोफेशनली वर्क कर रहा होता है तो वह बड़े बड़े सेक्शन में भी ईजिली हेयर कटिंग कर लेता है क्योंकि उनको काफ़ी हैबिट हो चुकी है और काफ़ी प्रैक्टिस भी हो जाती है। पर जो बिगिनर्स होते हैं उन्होंने इस बात का ध्यान देना है कि एकदम से बड़े बड़े सेक्शन लेके काम ना करें, छोटे छोटे सेक्शन लेके आपने गाइडलाइन के अकॉर्डिंग काम करना है। और आप एक बात का और ध्यान देंगे कि आपका जो क्लाइंट है उसके हेड की मूवमेंट बिल्कुल सीधी होनी चाहिए, स्ट्रेट होनी चाहिए। अगर आपका क्लाइंट बार बार हेड मूवमेंट कर रहा है ना तो आपकी कटिंग का उस पर प्रॉपर तरीके से अच्छा खासा इफेक्ट आता है। तो आप ध्यान दें कि अच्छे तरीके से उन्हें बोलें कि बिल्कुल सिर सीधा रखें अगर आप ये वाला कट कर रहे हैं। और आपको दिखाई दे रहा होगा कि कितना अच्छा इनका हेयर कट लग रहा है। लेंथ इनकी ज़्यादा नहीं कटी थी क्योंकि मैंने उसी हिसाब से हेयर कट किया था ताकि लेंथ कम ना हो। जितनी लंबी आप गाइडलाइन लेंगे उस हिसाब से आपके क्लाइंट की लेंथ पर इस चीज़ का फ़र्क पड़ेगा। जितनी छोटी आप गाइडलाइन करते जाएंगे उतना आपका जो हेयर कट है पीछे से कट ना हो, इसलिए मैंने गाइडलाइन थोड़ी इनकी लंबी ही रखी थी।
इनके हेयर ज़्यादा
तो आप गाइडलाइन के अकॉर्डिंग भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपने हेयर कट किस तरीके से करना है। फिंगर आप थोड़ी सी तिरछी रखेंगे जैसा कि आपको वीडियो में दिखाया गया है। हल्के हल्के कट मैं बीच में भी लगा रही हूँ ताकि अच्छा खासा बाउंस आ जाए। और देखिए कितना प्यारा लुक आया है। और गाइज अगर आपको लग रहा हो ना कि इनके हेयर छोटे हो गए हैं तो आप ध्यान से वीडियो को देखेंगे, प्रॉपर पूरी वीडियो देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि इनका हेयर मैंने कितना छोटा किया है। क्योंकि जब हम हेयर सारे आगे करके काटते हैं ना तो हमारे हेयर देखने में ऐसा लगता है काफ़ी छोटे हो गए हैं, पर जब इन हेयर्स को हम बैक साइड पर पीछे लेके गए थे ना तो हेयर बिल्कुल भी छोटा दिखाई नहीं दे रहा था। और इनका जो हेयर था काफ़ी डैमेज भी था, उस हेयर को भी मुझे रिमूव करना था। अब गाइडलाइन मेरे पास है, उसी गाइडलाइन के अकॉर्डिंग मैं दूसरी साइड भी हेयर कट कर रही हूँ। आपने क्लाइंट को हेड सीधा रखने के लिए बोलना है, फिंगर को नोज़ की साइड लेके आना है और आपकी जो फिंगर है तिरछी होनी चाहिए, यानी सीधा सीधा आप कट ना करें। गाइडलाइन के अकॉर्डिंग आपने हेयर कट करना है, पर फिंगर आपने थोड़ी सी तिरछी रखनी है जैसा कि आपको वीडियो में दिखाया गया है। सेक्शनिंग आपने ज़्यादा बड़ी बड़ी नहीं लेनी, बार बार हेयर को आपने वेट करते रहना है।
गाइस अगर आप मेरे
चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो आपको मेरे चैनल पर पार्लर में जो भी काम होता है, चाहे उसमें ब्लीच हो, फेशियल हो, वैक्सिंग हो, मेकअप हो, एवरी टॉपिक से रिलेटेड आपको मेरे चैनल पर वीडियोस मिल जाएगी। और गाइज अगर आपको मेरे चैनल की video useful, interesting and knowledgeful लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें एंड बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे।
गाइस जैसे फर्स्ट साइड मैंने कटिंग की थी उसी तरीके से मैं दूसरी साइड भी हेयर कट कर रही हूँ, छोटे-छोटे सेक्शन ले रही हूँ और साथ ही साथ आप लोगों को दिखा भी रही हूँ कि आप किस तरीके से ईजिली हेयर कट कर सकते हैं। और गाइज़ अगर आप हेयर कटिंग से रिलेटेड और वीडियोस देखना चाहते हैं, अगर आपके पास कोई हल्के बालों वाला क्लाइंट आ रहा है, आपको हेयर कट करना है स्ट्रेट में, तो मैं जल्द ही आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। कई बार क्या हो जाता है, कुछ ऐसे क्लाइंट भी आ जाते हैं जिनके काफ़ी हैवी हेयर होते हैं और आप स्ट्रेट हेयर कट करने बैठते हैं और आपका स्ट्रेट हेयर प्रॉपर तरीके से स्ट्रेट नहीं हो पाता क्योंकि बाल को काफ़ी ज़्यादा हैवी हैं। तो ऐसे में अगर आप हैवी बालों पर स्ट्रेट हेयर कट सीखना चाहते हैं तो मैं आप लोगों के साथ उस टॉपिक से रिलेटेड भी जल्द ही वीडियो शेयर करूंगी। और गाइस जब आप हेयर कट कर देते हो तो आपने क्लाइंट से पूछ लेना है कि उन्हें उसके बाद क्या करवाना है। अगर क्लाइंट को कहीं जाना है तो आप उनको
ऐसा ब्लो ड्रायर वगैरह करके दे सकते हो अच्छे से तरीके से कि उनका जो लुक है काफ़ी अच्छा आए। अगर आपका क्लाइंट पे कर रहा है तो आप प्रॉपर तरीके से करके दें। अगर आपका क्लाइंट ओनली कट का पे कर रहा है तो आप सिंपल से ब्रश से एक होल्डिंग वाला लुक देकर भी भेज सकते हैं। कई बार क्या होता है, कुछ क्लाइंट ऐसे आ जाते हैं जिनको कटिंग के बाद काफ़ी फ्रेश लुक चाहिए होता है, तो ऐसे में आप उनको प्रेसिंग करके भी दे सकते हैं। प्रेसिंग करते टाइम अंदर की साइड हेयर्स को आप फोल्ड कर दें, काफ़ी अच्छा लुक आ जाता है। अब मैं इनके हेयर देखिए बैक साइड लेके आई हूँ और बैक साइड में हेयर लाने के बाद आपको दिख रहा होगा कितना अच्छा लुक आ चुका है और लेंथ बिल्कुल भी कम नहीं हुई, यानी कि साइड साइड के हेयर कटते हैं, इसमें लेंथ ज़्यादा कम नहीं होती। आपने सारे हेयर्स को लास्ट तक पकड़ लेना है और थोड़े से हेयर लास्ट से भी कट दे कट कर देने हैं ताकि काफ़ी अच्छा फिनिशिंग वाला लुक आ जाए, पीछे से वी सा ना लगे, यानी कि जो डैमेज हेयर है उनको भी आप सीधा हेयर कट कर दो, काफ़ी अच्छी फिनिशिंग इस तरीके से हेयर कट में आ जाती है। फिर इन हेयर्स को मैंने हल्का सा प्रेस कर लिया था और अंदर की साइड मोड़ लिया था क्योंकि ब्लो ड्रायर करवाने का टाइम इनके पास नहीं था और काफ़ी जल्दी थी इनको, और इनको बोला, इन्होंने बोला था कि ऊपर का वेव भी ख़त्म हो जाए, उस तरीके से मैंने इनके हेयर्स में आ, काम किया था। तो देखिए कितना प्यारा लुक आ, आया है मेरे क्लाइंट का, काफ़ी अच्छी लग रही थी ये। और ये मेरी क्लाइंट नहीं है, ये मेरी भतीजी है। मैंने अपनी भतीजी के बालों में कटिंग की थी तो ये बोली थी कि बुआ अच्छी सी कटिंग कर दो, तो मैंने आप लोगों के साथ उनका ही हेयर कट शेयर किया है। काफ़ी अच्छी इनकी लुक आ चुकी है। बाल जो है प्रॉपर तरीके से दोनों साइड का इवन है। कई बार क्या होता है, हमारा जो बाल होता है ना, एक एक साइड का थोड़ा हल्का होता है, एक साइड का भारी, तो इसलिए थोड़ा सा डिफरेंस दिखाई देता है। और ये इनका फाइनल लुक है। तो चलिए मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। काफ़ी प्यारी लग रही थी और इन्होंने बाद में भी बोला था कि बुआ मेरी बहुत अच्छी कटिंग हुई है, मेरी फ्रेंड्स को भी बहुत पसंद आई है और मुझे भी बहुत अच्छी लगी है। तो आप इस तरीके से घर बैठे ईजिली हेयर कट कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। Okay, take care, bye bye, thanks for watching, thank you so much. और इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।